वेलकम दोस्तों, मैं YouTube channel pp study center 9395 में। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मेरा पढ़ाया हुआ वीडियो आप लोग को पसंद आए तो आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने बहुत सारे दोस्तों के साथ शेयर करें तथा कमेंट कर ज़रूर बताएं कि आप लोगों को यह पढ़ाया हुआ चैप्टर कैसा लगा। तो आइए देखिए क्या है चैप्टर का नाम, coding decoding. Coding decoding. तो मुख्य रूप से coding decoding से क्वेश्चन जो है कितने रूप में पूछे जाते हैं, तो तीन रूप में पूछे जाते हैं। मुख्य रूप से कितने प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं coding decoding से, तो तीन तीन टाइप से coding और decoding से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे पहला हुआ, पहला पूछा जाता है लेटर coding से, L E double T E R, letter coding, जिसे बोला जाता है अक्षर coding. और सेकेंड होता है आपका नंबर coding, नंबर coding, संख्या coding. और थर्ड नंबर तीसरा होता है मिक्स्ड coding, मिक्स्ड coding, मिश्रित coding, मिश्रित coding. देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, क्या होता है कि मुख्य रूप से तो ये तीन प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब होता क्या है कि लेटर coding से मुख्यतः सात पैटर्न से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कितने प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं? सात प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो लेटर coding, लेटर coding से T Y P E S, types of letter coding, types of letter coding. अब लेटर coding में कितने पैटर्न से पूछे जाते हैं, तो सात पैटर्न से पूछे जाते हैं। तो देखिए पहला पैटर्न आपका क्या होगा, फॉरवर्ड पैटर्न होगा। पहला पैटर्न आपका क्या होगा, फॉरवर्ड, फॉरवर्ड पैटर्न होगा। और दूसरा क्या होगा, और दूसरा क्या होगा, रिवर्स पैटर्न होगा। दूसरा क्या होगा, रिवर्स, रिवर्स पैटर्न होगा। और तीसरा क्या होगा आपका, तीसरा क्या होगा आपका, क्रॉस पैटर्न होगा। तीसरा आपका क्रॉस पैटर्न होगा।
और चौथा क्या होगा आपका? <coughs> चौथा होगा आपका पोजीशन पैटर्न। चौथा आपका होगा पोजीशन पैटर्न, पोजीशन पैटर्न। और पांचवा, पांचवा आपका होगा अपोजिट पैटर्न, विपरीत अक्षर पैटर्न। पांचवा आपका होगा अपोजिट। और छठवा होगा आपका कॉमन पैटर्न। छठवा क्या होगा आप लोग का? Common pattern. छठवा क्या होगा आप लोग का? Common pattern. और सेवन नंबर पे क्या होगा आपका? इलॉजिकल पैटर्न, इलॉजिकल। तो देखिए दोस्तों क्या होता है, लेटर coding से संबंधित कितने पैटर्न से क्वेश्चन पूछे जाएंगे आप लोग को? सात पैटर्न से क्वेश्चन पूछेंगे, सात पैटर्न से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक बार फिर से आप लोग जान लीजिए कि forward pattern, reverse pattern, cross pattern, position pattern और फिफ्थ होगा अपोजिट पैटर्न एंड सिक्स होगा कॉमन पैटर्न एंड सेवन्थ होगा इलॉजिकल पैटर्न। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे कि सभी पैटर्न को part by part, type by type पढ़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पढ़ना क्या स्टार्ट करते हैं, फॉरवर्ड पैटर्न। सबसे पहला हम लोग क्या पढ़ेंगे, forward pattern. Forward pattern, forward pattern. अब देखिए फॉरवर्ड पैटर्न में मेरे प्यारे दोस्तों होता क्या है कि इस पैटर्न में पहला अक्षर पहले में, दूसरा अक्षर दूसरे में, तीसरा अक्षर तीसरे में, इस तरह बद-, बदलेंगे और इसका क्या होता है, एक लॉजिकल सीक्वेंस होता है। तो आइए अब इनमें कोई भी पैटर्न बन सकता है, जैसे कि आप लोग को बता रहे हैं। देखिए इसमें क्या होता है कि पहला अक्षर जो रहेगा पहले के बनेगा, दूसरा अक्षर जो रहेगा दूसरे से बनेगा, तीसरा अक्षर रहेगा तीसरे से, चौथा अक्षर रहेगा चौथे से, पांचवा अक्षर रहेगा आपका पांचवे से, अगर छठवां अक्षर दे दिया तो छठवें से। अब देखिए इसमें होगा क्या मेरे प्यारे दोस्तों, ध्यान से देखेंगे। अब इसमें होगा क्या कि अगर क्वेश्चन आपको पूछ दिया, अगर आपको क्वेश्चन पूछ दिया कि यदि किसी कूट भाषा में, यदि किसी कूट भाषा में एप्पल को A double P L E, यदि किसी कूट भाषा में एप्पल को B double Q M F लिखा जाता है तो इसी कूट भाषा में ऑरेंज को कैसे लिखा जाएगा, ऑरेंज को कैसे लिखा जाएगा, ये आपका क्वेश्चन हो गया। अब इसमें क्वेश्चन क्या बोला कि यदि किसी निश्चित सांकेतिक भाषा या कूट भाषा में एप्पल को B double Q M F के रूप में लिखा जाता है तो इसी कूट भाषा में O R A N G E को कैसे लिखा जाएगा। तो देखिए क्या करेंगे, तो ए ए का नंबर क्या होता है, सबसे पहले ए हम लोग जानेंगे। तो अल्फाबेट में ए बी सी डी में ए कितने नंबर पे आता है, एक, पी सोलह, पी सोलह, एल बारह, ई पाँच। अब देखिए बी कितने नंबर पे आता है, टू, क्यू सत्रह, क्यू सत्रह, एम तेरह, एफ सिक्स। तो देखिए यहाँ एक है, यहाँ दो है, तो इसमें कितना जोड़ा है, एक। यहाँ सोलह है, यहाँ सत्रह है, यहाँ भी सोलह सत्रह, यहाँ बारह है, यहाँ तेरह और यहाँ पाँच है, यहाँ छः। तो सभी में मेरे प्यारे दोस्तों क्या किया है, वन वन ऐड कर दिया है। तो जो पैटर्न इससे बना है सभी में वन वन जोड़ा है, तो इसमें भी हम क्या करेंगे, सभी में वन वन को ऐड कर देंगे। तो देखिए ओ में एक जोड़िए तो ओ, तो ओ कितने नंबर पे आता है, पंद्रह, पंद्रह में एक जोड़िएगा सोलह, सोलह का स्थान किसका है, पी का। अब देखिए आर कितने नंबर पे आता है, अठारह, अठारह में एक जोड़िएगा उन्नीस, उन्नीस किसका होता है, एस का। अब देखिए एक, एक में एक जोड़िएगा दो, दो किसका होता है, बी का। अब एन चौदह, चौदह में एक जोड़िएगा पंद्रह, पंद्रह किसका होता है, ओ का। जी सेवन, सेवन में एक जोड़िएगा तो होगा आठ, आठ किसका होता है, एच का। अब देखिए ई फाइव, पाँच में एक जोड़िएगा छः, छः किसका होता है, एफ। तो P S B A O H F आपका आंसर हो जाएगा। तो आइए दोस्तों इसी के सहारे अब हम लोग टाइप वन से क्वेश्चन को बनाना स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों टाइप वन का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या बोल रहा है। बोल रहा है कि किसी निश्चित सांकेतिक भाषा में पवन को Q B X B O के रूप में लिखा जाता है तो तो उसी सांकेतिक भाषा में J A M U N को कैसे लिखा जाएगा? तो देखिए अल्फ़ाबेट में टोटल कितने लेटर होते हैं? 26 लेटर होते हैं। A B C D total मेरे प्यारे दोस्तों कितने होते हैं? 26 लेटर होते हैं और वो आप लोग को ए बी सी डी सभी को याद है। तो एक बात हम लोग को याद कर लेना है अच्छे से कि पी का जो स्थान होता है अल्फ़ाबेट में कितने नंबर पे होता है? 16 नंबर पे होता है। कितने नंबर पे? 16 नंबर पे। ए एक, डब्लू का स्थान तेईस, ए का एक, एन का चौदह। अब देखिए क्यू का कितना? सत्रह, बी दो, एक्स चौबीस, बी का दो, ओ का पंद्रह। अब देखिए किया क्या है, यहाँ सोलह है, यहाँ सत्रह है, तो किया क्या है, एक जोड़ दिया है, तो सोलह में एक जोड़ेंगे सत्रह। अब देखिए यहाँ एक है, यहाँ दो है, तो एक में एक जोड़े दो। यहाँ तेईस है, यहाँ चौबीस है, तो तेईस में एक जोड़ा तो चौबीस। यहाँ एक है, यहाँ दो है, तो एक में एक जोड़ेंगे तो दो। यहाँ चौदह है और यहाँ पंद्रह, तो चौदह में एक जोड़ेंगे तो पंद्रह। यानी कि सभी लेटर में एक एक को ऐड किया है। तो हम क्या करेंगे कि सभी में एक एक वन वन ऐड कर देंगे। सभी में क्या करेंगे, वन वन ऐड कर देंगे। जैसे हुआ जे का स्थान अल्फाबेट में दस, ए का वन, एम का तेरह, यू का इक्कीस और एन का चौदह। तो देखिए दस में एक जोड़िएगा कितना आएगा, ग्यारह, एक में एक जोड़िएगा दो, तेरह में एक जोड़िएगा चौदह, इक्कीस में एक जोड़िएगा बाईस, चौदह में एक जोड़िएगा पंद्रह। तो अब देखिए ग्यारह किसका स्थान है, के का दो, बी का चौदह, एन का बाईस, भी का पंद्रह, ओ का। तो के बी एन भी ओ आपका राइट आंसर हुआ। अब आइए मेरे प्यारे दोस्तों सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या बोलता है। आइए दोस्तों सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। यदि किसी निश्चित सांकेतिक भाषा में आर ओ ए डी को यू आर डी जी लिखा जाता है तो उसी सांकेतिक भाषा में एस डब्ल्यू ए एन को कैसे लिखा जाएगा। तो सबसे पहले अल्फाबेट का हम लोग प्लेसमेंट लिख देंगे, स्थान लिख देंगे उसका। तो देखिए आर कितने नंबर पे आता है, अठारह, ओ पंद्रह, ए एक, डी चार, यू इक्कीस, आर अठारह, डी चार, जी सेवन। तो देखिए यहाँ अठारह है, यहाँ इक्कीस है, कितना ऐड किया है, तीन, अठारह में तीन जोड़ेंगे इक्कीस, पंद्रह में तीन जोड़ेंगे अठारह, एक में तीन जोड़ेंगे चार और चार में तीन जोड़ेंगे सात। यानी कि सभी लेटर में क्या क्या है, थ्री थ्री डिजिट को ऐड कर दिया। तो हम भी क्या करेंगे कि सभी लेटर में थ्री थ्री डिजिट को ऐड कर देंगे। अब देखिए एस कितने स्थान पे अल्फाबेट का होता है, उन्नीस, डब्लू तेईस, ए वन, एन चौदह। तो देखिए उन्नीस में तीन जोड़िएगा कितना होगा, बाईस, तेईस में तीन जोड़िएगा छब्बीस, एक में तीन जोड़िएगा चार और चौदह में तीन जोड़िएगा सत्रह। तो अब देखिए बाईस पे किसका स्थान है, भी का, छब्बीस किसका स्थान है, जेड का, फोर किसका स्थान है, डी का, और सत्रह किसका स्थान है, क्यू का। तो V J V Z D Q is the right answer. आइए मेरे प्यारे दोस्तों, थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि किसी निश्चित सांकेतिक भाषा में ए आर जी यू ई को वाई पी ई एस ई के रूप में लिखा जाता है, तो उसी सांकेतिक भाषा में डायग्राम को कैसे लिखा जाएगा। तो देखिए सबसे पहले मैंने आप लोगों को क्या बताया कि अल्फाबेट ए बी सी डी का प्लेसमेंट यानी कि स्थान हम लोगों को याद करना है। तो आप लोग याद कर लिए होंगे, ए का स्थान है वन, आर का स्थान है एटीन, जी का सेवन, यू का ट्वेंटी वन और ई का फाइव, वाई का ट्वेंटी फाइव, पी का सिक्सटीन, ई का फाइव, एस का नाइनटीन और ई का फाइव। देखिए किया क्या है, किया क्या है, सॉरी दोस्तों मैंने यहाँ पर ई लिख दिया था, सी है क्वेश्चन में। तो देखिए किया का है, हाँ पाँच में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा तीन, इक्कीस में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा उन्नीस, और सात में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा पाँच, और अठारह में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा सोलह, और एक में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा पच्चीस, न बुझाता है तो सत्ताईस, और सत्ताईस में से दो घटाइए तो कितना बचेगा आपका पच्चीस, और पच्चीस किसका स्थान होता है वाई का। समझ गए इस बात को। और देखिए नहीं समझ में आता, ए एक नंबर पे है तो इसके पीछे दो जाएंगे तो क्या होगा, पहले जेड और ओकरा बाद वाई, तो कि-, क्या हुआ वाई। उसी तरह सभी लेटर में टू डिजिट को घटाया है तो सभी लेटर में हम भी क्या करेंगे टू जी डिजिट को हम घटा देंगे, टू डिजिट को हम घटा देंगे। डी का स्थान फोर, आई का नाइन, व ए का वन, जी का सेवन, आर का एटीन, ए का वन, एम का थर्टीन। अब देखिए चार में से दो घटेगा दो, नौ में से दो घटेगा सात, एक में से एक एक, एक में से दो घटेगा, देखिए यहाँ बताए हैं क्या घटेगा, वाई, जी में से दो घटेगा, आहा इसको पच्चीस लिखते हैं, सात में से दो घटेगा पाँच, अठारह में से दो सोलह, एक में से दो पच्चीस, तेरह में से दो ग्यारह। अब आइए तो दो का स्थान क्या है, बी, सेवन का स्थान जी, पच्चीस का वाई और पाँच का ई, सोलह का पी, पच्चीस का वाई, इलेवन का के। तो आपका आंसर हुआ B G Y E P Y K is the right answer. आइए मेरे प्यारे बच्चों, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। बोल रहा है किसी निश्चित सांकेतिक भाषा में डिस्प्ले को B L Q S J D W लिखा जाता है, तो उसी सांकेतिक भाषा में प्रोजेक्ट को कैसे लिखा जाएगा। तो सबसे पहले मैंने आप लोगों के आप क्या बताया कि ए बी सी डी जो टोटल 26 लेटर होते हैं उन छब्बीसों का प्लेसमेंट यानी कि स्थान याद रखना है हम लोग को। तो देखिए डी का स्थान क्या होता है, फोर, आई का नाइन, एस का उन्नीस, पी का सोलह, एल का ट्वेल्व, ए का वन और वाई का ट्वेंटी फाइव, बी का फोर, एल का ट्वेल्व, क्यू का सेवेंटीन और एस का नाइनटीन, जे का टेन, डी का फोर और डी का डब्लू का हुआ तेईस। देखिए आहा बी का टू होता है, सॉरी किया क्या है, पहले फोर में टू को ऐड कीजिए तो चार में दो जोड़िएगा दो नहीं माइनस दो कीजिए, चार में दो घटाएंगे तो दो और नौ में तीन को जोड़ दीजिए तो कितना होगा बारह। फिर देखिए उन्नीस में से दो घटाइए सत्रह, सोलह में तीन जोड़िए कितना होगा उन्नीस, बारह में से दो घटा दीजिए दस और एक में तीन जोड़िए चार और पच्चीस में से दो घटाइए तेईस, यानी कि माइन एक बार माइनस दो एक प्लस तीन फिर माइनस दो माइनस तीन किया है। तो देखिए सबसे पहले इन लोग का हम प्लेसमेंट लिख लेंगे, सोलह अठारह पंद्रह दस पाँच तीन और बीस। अब सभी को क्या करेंगे हम प्लेसमेंट लिखेंगे।
क्या किया है, पहले माइनस दो किया है, फिर प्लस तीन किया है, फिर माइनस दो प्लस तीन, माइनस दो प्लस तीन, माइनस दो किया है। तो देखिए सोलह में से दो घटाएंगे चौदह, अठारह में तीन जोड़ेंगे इक्कीस, पंद्रह में से दो घटाएंगे तेरह, दस में तीन जोड़ेंगे तेरह, पाँच में से दो घटाएंगे तीन, तीन में तीन जोड़ेंगे छः और बीस में से दो घटाएंगे अठारह। अब प्लेसमेंट चौदह नंबर पर किसका स्थान है, एन का, इक्कीस नंबर पर किसका, यू का, तेरह नंबर पे किसका, एम का, तेरह नंबर पे किसका, एम का, तीन नंबर पे सी, सिक्स एफ और अठारह आर का स्थान। तो आपका आंसर हुआ, आपका आंसर हुआ N U double M C F R is the right answer. आइए दोस्तों पांच नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या बोल रहा है। बोल रहा है किसी निश्चित सांकेतिक भाषा में प्रमोद को S O D J R A लिखा जाता है, तो उसी सांकेतिक भाषा में K E S H A भी को कैसे लिखा जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हम प्लेसमेंट लिखेंगे, स्थान लिखेंगे। पी का स्थान सोलह, आर का अठारह, ए का वन, एम का तेरह, ओ का पंद्रह, डी का फोर, एस का उन्नीस, ओ का पंद्रह, डी का फोर, जे का टेन, आर का अठारह और ए का वन। किया क्या है, सोलह में देखिए तो तीन जोड़ेंगे उन्नीस और अठारह में से तीन घटाएंगे पंद्रह, एक में तीन जोड़ेंगे चार और तेरह में से तीन घटाएंगे दस और पंद्रह में तीन जोड़ेंगे अठारह और चार में से तीन घटाएंगे एक, यानी कि एक बार प्लस तीन, एक बार माइनस तीन, प्लस तीन माइनस तीन। तो हम सबसे पहले इसका प्लेसमेंट लिखेंगे अल्फाबेट का। के कितने नंबर पे, ग्यारह, ई का पाँच, एस का उन्नीस, एच का आठ और ए का वन और भी का बाईस। तो देखिए सभी में क्या किया है, सबसे पहले प्लस तीन, फिर माइनस तीन, फिर प्लस तीन, माइनस तीन, प्लस तीन और माइनस तीन किया है। तो देखिए ग्यारह में से तीन घटाइएगा आठ, नहीं सॉरी पहले ऐड कर रहा है, तो ग्यारह में तीन जोड़िएगा चौदह और पाँच में से तीन घटाइएगा दो, उन्नीस में तीन जोड़िएगा बाईस, आठ में से तीन घटाइएगा पाँच, तीन में एक जोड़िएगा चार और बाईस में से तीन घटाइएगा उन्नीस। अब देखिए चौदह पे किसका स्थान होता है, एन का, दो नंबर पे बी का, बाईस नंबर पे वी का, पाँच नंबर पे ई का, चार नंबर पे डी का और उन्नीस नंबर पे एस का। तो देखिए आपका आंसर हुआ N B V E D S is the right answer, option में दिया हुआ है। आइए दोस्तों सिक्स्थ नंबर ऑफ क्वेश्चन देखते हैं। छह नंबर क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि यदि किसी सांकेतिक भाषा में लीडर को P I E H I भी लिखा जाता है तो उसी सांकेतिक भाषा में लाइट को कैसे लिखा जाएगा। तो आइए अल्फाबेट में प्लेसमेंट यानी कि स्थान सभी का लिखते हैं। तो एल का स्थान है बारह, ई का स्थान है पाँच, ए का वन, डी का फोर, ई का फाइव और आर का अठारह। पी का देखिए सोलह, आई का नाइन, ई का फाइव, एच का एट और आई का नाइन, we का बाईस। अब देखिए किया क्या है, बारह में कितना जोड़ेंगे कि सोलह आएगा, चार, पाँच में चार जोड़ेंगे तो कितना आएगा नौ, एक में चार जोड़ेंगे तो कितना आएगा पाँच, चार में चार जोड़ेंगे आठ और पाँच में चार जोड़ेंगे नौ और अट्ठारह में चार जोड़ेंगे बाईस। यानी कि सभी में क्या किया है, फोर फोर डिजिट को ऐड कर दिया है। तो एल कितने स्थान पे बारह, I nine, G seven, H eight और टी ट्वेंटी। तो सभी में मेरे प्यारे भाइयों क्या जोड़ा है, सभी में प्लस चार को ऐड किया है। तो सभी में प्लस चार ऐड करेंगे तो बारह में चार जोड़ेंगे तो कितना होगा सोलह, उन्नीस में चार जोड़ेंगे, आहा सॉरी नौ में चार जोड़ेंगे तेरह, सात में चार जोड़ेंगे ग्यारह, आठ में चार बारह, बीस में चार चौबीस। अब देखिए सोलह किसका स्थान है, पी का, तेरह किसका स्थान है, एम का, इलेवन के का, एल का बारह स्थान है और चौबीस एक्स का स्थान है। तो आपका आंसर हुआ P M K L X is the right answer. आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। यदि एक निश्चित कूट भाषा में एल यू टी ई को एम यू टी ई लिखा जाता है और एफ ए टी ई को जी ए टी ई लिखा जाता है, तो उसी सांकेतिक भाषा में उसी सांकेतिक भाषा में बी एल यू ई को कैसे लिखा जाएगा। तो देखिए कुछ नहीं है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सभी का प्लेसमेंट यानी कि स्थान लिखेंगे। देखिए एल का स्थान क्या होता है अल्फाबेट में बारह, यू का इक्कीस, टी का बीस, ई का फाइव, एम का तेरह, यू का इक्कीस। आहा, तो आइए देखते हैं एफ का स्थान अल्फाबेट में कितना होता है सिक्स, ए का वन, टी का ट्वेंटी और ई का फाइव, जी का सेवन, ए का वन, टी का ट्वेंटी और ई का फाइव। देखिए किया क्या है, यहाँ बारह है, यहाँ तेरह है, तो इसमें कितना ऐड किया है, वन को ऐड किया है। बाकी जो लेटर है, बाकी जो लेटर है सेम टू सेम लिख दिया। देखिए एफ में कितना जोड़ा है वन, छः में एक जोड़ा सात, बाकी जो लेटर है सेम है। तो आइए बी का स्थान टू, एल का बारह, यू का इक्कीस और ई का फाइव। तो फर्स्ट लेटर में क्या किया है वन को, तो बी में वन जोड़ेंगे तो कितना होगा सी, दो में एक जोड़ेंगे तीन, तो सी और बाकी जो लेटर है सेम टू सेम है। तो आपका आंसर हुआ C L U is the right answer, आप लोग का ऑप्शन में दिया हुआ है। आइए दोस्तों एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। बोल रहा है यदि किसी निश्चित भाषा में M A D R A S को N B E S B T में कूट किया जाता है तो B O M B A Y को उसी भाषा में कैसे कूट किया जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अल्फाबेट में, अल्फाबेट में जो स्थान होता है वो लिख देंगे, प्लेसमेंट लिखेंगे। एम का स्थान तेरह, ए का वन, डी का फोर, आर का अठारह, ए का वन और एस का उन्नीस, टी का होता है ट्वेंटी, बी का होता है टू, एस का होता है नाइनटीन, ई का फाइव, बी का टू और एन का फोर्टीन। अब देखिए किया क्या है, तेरह में एक जोड़ेंगे तो कितना होगा चौदह, एक में एक जोड़ेंगे तो कितना होगा दो, चार में एक जोड़ेंगे तो कितना होगा पाँच, अठारह में एक जोड़ेंगे तो कितना होगा उन्नीस, एक में एक जोड़ेंगे तो कितना होगा दो, उन्नीस में एक जोड़ेंगे तो कितना होगा बीस। यानी कि सभी लेटर में वन वन को ऐड किया है। तो हम भी क्या करेंगे, सबसे पहले प्लेसमेंट लिखेंगे, बी का दो, ओ का पंद्रह, एम का तेरह, बी का टू, ए का वन और वाई का पच्चीस। सभी में वन वन ऐड किया है तो हम सभी में वन वन ऐड कर लेंगे, जोड़ लेंगे। देखिए सभी में एक एक जोड़ लिया, तो दो में एक जोड़ेंगे तीन, पंद्रह में एक जोड़ेंगे सोलह, तेरह में एक जोड़ेंगे चौदह, दो में एक जोड़ेंगे तीन, एक में एक जोड़ेंगे दो और पच्चीस में एक जोड़ेंगे छब्बीस। अब देखिए तीन किसका स्थान आता है, सी का, सोलह पी का, चौदह एन का, तीन सी का, टू बी का और छब्बीस जेड का। तो C P N C B Z is the right answer, आप लोग का ऑप्शन दिया हुआ है। आइए दोस्तों नाइन नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं। कह रहा है कि यदि T R U T H को S U Q S T V S U G I के आई में कुट किया जाता है तो F A L S E को कैसे कुट किया जाएगा। तो देखिए टी का स्थान बीस, आर का अठारह, यू का इक्कीस, टी का बीस और एच का आठ, एच का उन्नीस, यू का इक्कीस, क्यू का सत्रह, एस का नाइनटीन, टी का बीस, वी का बाईस, एस का उन्नीस, यू का इक्कीस, जी का सेवन, आई का नाइन, एफ का सिक्स, ए का वन, एल का बारह, एस का नाइनटीन, ई का फाइव। तो देखिए लॉजिक क्या किया है, आहा आह, मेरे प्यारे दोस्तों क्या लॉजिक किया है। हम्म, हाँ, अगर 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 टी को यहाँ ऐसे करें, अगर 20 में से एक घटाएं तो 20 में माइनस वन घटाएंगे 19 और 20 में एक जोड़ेंगे 21। अब देखिए यही लॉजिक यहाँ अपनाएंगे, two letters same two letter same two letter same two letter और सेम टू लेटर लिख कर देखेंगे। माइनस वन घटाएंगे सत्रह और प्लस वन करेंगे उन्नीस। माइनस वन थोड़ा ढंग से लिखते हैं और यहाँ प्लस वन ढंग से लिखते हैं। अब आइए ये इसको मिटा देते हैं। अब यू को यहाँ से लीजिए तो माइनस वन, तो इक्कीस में से एक जाएगा बीस और इक्कीस में एक जोड़ेंगे बाईस। अब टी का लेते हैं तो देखिए एक घटाएंगे तो उन्नीस, बीस में से और बीस में एक जोड़ेंगे तो इक्कीस। अब इसका देखिए एक घटाएंगे तो सात और आठ में एक जोड़ेंगे तो नौ। मतलब पहले माइनस वन प्लस वन, फिर minus one plus one, minus one और प्लस वन किया है। तो वही क्रिया हम लोग भी करेंगे, माइनस वन प्लस वन। तो देखिए छः में एक जो एक घटाएंगे पाँच, छः में एक जोड़ेंगे सात, फिर इसका आएंगे तो यही क्रिया करेंगे माइनस वन प्लस वन, तो एक में एक जोड़ेंगे, एक में एक घटाएंगे, तो एक में एक घटाएंगे तो कितना होगा छब्बीस, और एक में एक जोड़ेंगे दो। अब एल का आएंगे माइनस प्लस, एक में बारह में एक घटाएंगे ग्यारह और बारह में एक जोड़ेंगे तेरह। अब एस का चलते हैं माइनस वन प्लस वन, उन्नीस में एक घटाएंगे अठारह और उन्नीस में एक जोड़ेंगे बीस। अब ई का चलते हैं माइनस वन प्लस वन, पाँच में एक घटाएंगे चार और पाँच में एक जोड़ेंगे छः, तो पाँच ई का स्थान है, सेवन जी का स्थान है और ये जेड का स्थान है, टू बी का, इलेवन के का, थर्टीन एम का और एटीन अठारह का और बीस टी का, डी का फोर और सिक्स एफ।
त ई अकेले हई रात हो गलै त एकरा हटाव।
तो आपका आंसर हुआ E G Z B K M R T D F is the right answer. आइए दोस्तों दस नंबर क्वेश्चन और लास्ट नंबर क्वेश्चन टाइप वन का देखते हैं क्या बोल रहा है। ये कूट भाषा में S O L I D को W P S L P I M F H A में कूट किया जाता है। तो कूट शब्द A T E double X Q I B V O को कैसे लिखा जाएगा? तो देखिए एस का अल्फाबेट में स्थान क्या होता है उन्नीस, ओ का पंद्रह, एल का बारह, आई का नाइन और डी का फोर। अब देखिए डब्लू का होता है तेईस, पी का होता है सोलह, एस का होता है उन्नीस और एल का होता है बारह, पी का होता है सोलह, आई का नाइन, एम का होता है तेरह और एफ का होता है सिक्स, एच का होता है एट और एक का होता है वन। तो लॉजिक लॉजिक क्या किया है, उन्नीस में चार जोड़ेंगे तो नौ चार तेरह और उन्नीस में से तीन घटाएंगे तो सोलह तीन उन्नीस। ये लॉजिक क्या सेटिस्फाई हो रहा है देखते हैं। पंद्रह में चार जोड़ेंगे उन्नीस और पंद्रह में तीन घटाएंगे बारह। आहा, लॉजिक तो लग रहा है मेरे प्यारे दोस्तों। प्लस चार ऐड कीजिए, बारह चार सोलह और माइनस तीन घटा दीजिए तो बारह में से तीन गया नौ। लॉजिक तो पता चल गया। नौ में चार को जोड़िए तेरह, तीन घटाइए छः। अब लॉजिक देखिए इसमें भी वही सेम है, प्लस चार कीजिए और माइनस तीन, चार चार आठ और चार में से तीन गया एक। तो हमको करना क्या है, ए का स्थान वन, टी का बीस, ई का फाइव और एक्स का हुआ चौबीस, इसका भी सत्रह, आई का नाइन, बी का टू, भी का बाईस और ओ का पंद्रह। अब हमको इस रूप में आंसर देना है, तो चलिए इसे ऐसे कर लेते हैं, ऐसे पहले प्लस चार किया है और माइनस तीन। तो चलिए एक है तो प्लस चार इसमें ऐड किया है तो एक आया है, तो यानी कि एक इसमें से चार जोड़ा है तो एक आया है, तो हम घटाएंगे एक में से चार को, एक में से चार को घटाएंगे तो कितना होगा, सत्ताईस में से एक को घटाइए, नहीं सत्ताईस में से चार को घटाइए तो कितना होगा, तेईस, तेईस से बीस और तेईस में चार जोड़ेंगे तो ए आएगा। अब यहाँ पर क्या होगा, लॉजिक सेटिस्फाई तो यही करना है। तो देखिए यहाँ आना चाहिए चौबीस और यहाँ पर आना चाहिए पाँच और माइनस तीन किया है तो कितना होगा ए। अगर ए लेते हैं तो एक होगा, ये तो तेईस था तो तेईस होगा डब्लू का। तो देखिए एक में चार जोड़ेंगे पाँच और एक में से तीन घटाएंगे चौबीस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपका माइनस तीन प्लस चार, तो यहाँ लाना है हमको सत्रह घटाकर, तो कितना होगा बीस। बीस किसका होता है ट्वेंटी, तो बीस में से तीन घटेगा सत्रह और बीस में चार जोड़ेंगे चौबीस। अब यहाँ भी लॉजिक सेम है, पहले प्लस चार माइनस तीन, तो इसका लॉजिक यहाँ घटाएंगे तो दो पाँच आएगा, तो पाँच नंबर पे ई, तो पाँच में से तीन घटाएंगे दो और पाँच में चार जोड़ेंगे नौ। अब यहाँ पर देखिए क्या है, ये भी सेम लॉजिक, प्लस चार माइनस तीन, तो कितना घटाएंगे कि पंद्रह आएगा, तो यहाँ अट्ठारह रहेगा, अट्ठारह में से तीन जाएगा पंद्रह, तो अट्ठारह आर, और अट्ठारह में चार जोड़ेंगे बाईस। हाँ, तो देखिए आपका लॉजिक हो गया। तो W A T E R, W A T E R is the right answer. तो देखिए दोस्तों, अगर आप लोग का मेरे वीडियो पसंद आए, पढ़ाया हुआ पसंद आया हो, तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा लिखकर कि आप लोगों को, को कैसा लगा। Thank you all of you.